हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग आज एक और न्यूवी वीडियो आ चुकी है जो की बहुत ही टेंडिंग टॉपिक पे है कि आपको अभी पता होगा कि अभी एक न्यू बाइक आ चुकी है हेजएफ हंड्रेड हेजएफ डिलक्स की जगह आ चुकी है तो बहुत लोगों को यह डाउट है कि हेजएफ हंड्रेड और अच अफ डिलक्स में क्या अंतर है तो आज मैं आपको यही बताने वाला हूं दोनों में क्या डिफरेंस है तो वीडियो को पूरी देखेगा बिना वीडियो को स्किप करें चलिए वीडियो को शुरू करते हैं अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा और वी वीडियो देखने के लिए तो एक तरफ हेजए हंड्रेड और एक तरफ एच डिलक्स तो सबसे पहले हम फ्रन्ट में देख कि HF deluxe में देखिए, जो कि इसका फृरंट लोगो है, हीरो का वह 3D में है, और दूसरी तरफ जो HF 100 में है, वह सिंपल स्टीकर लोगो है, तो दूसरे चेंजेस की बात करें, तो इसमें आ जाता है है हैंडल बार, जो कि HF 100 का है है वह बलेक कलर का है और जो कि HF Deluxe का है आप देख सकते हैं इनके ग्राफिक्स में कि HF 100 के ग्राफिक्स छोटे हैं तोड़ा और HF Deluxe के ग्राफिक्स बड़े हैं और वहीं utility box में देखते हैं तो HF 100 में वहां कुछ भी mention नहीं है FI वहीं दूसरी तरफ HF Deluxe में जो की FI का logo लगा है और power start भी mention है जबकि दोनों bike BS6 के साथ आती हैं एक ही engine इन में है और एक ही power है और हम देखते हैं इसका four changes जो इसका grab handle है तो HF 100 का जो है ये pipe type से black color का और वहीं HF Deluxe में जो की है पहले की तरह है चोड़ा जो grab handle है जो की HF Deluxe में जादा अच्छा लगता है देखने में और जो की fifth और last changes है वो है इसके suspension में suspension तो दोनों में सेम है पर जो HF 100 में उपर का cover है वो नहीं दिया गया है माई दूसरी side HF Deluxe में उपर का cover भी है यहीं थे कुछ differences इन दोनों बाइकों में और इसके अलावा इसमें कुछ ज्यादा major difference नहीं है और दोनों के prizes में बस थोड़ा साही उपर नीचे दोनों के prize है तो यहीं तक सी वीडियो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद मिलते है अगले वीडियो में